बहुत बहुत स्वागत है दर्शकों। सवाल यह है कि मिश्रा जी ने आदिवासी इलाके की महिला टीचर्स के ही वीडियो क्यों बनवाए? आखिर किस मानसिकता से उन क्लिपिंग्स को वायरल करवाया? महोदय, हमें आपके काम से दिक्कत नहीं है, लेकिन घिन सिर्फ उस मानसिकता या उस मकसद से है जो इस पूरे घटनाक्रम के पीछे है। बालाघाट के आदिवासी इलाके के स्कूलों में अचानक जाकर जिले के सबसे बड़े अफसर द्वारा वहां की महिला शिक्षकों से गणित का सवाल हल करवाना, और वो भी बच्चों के सामने, ये मामला उतना सीधा या सरल सामान्य नहीं है जितना प्रथम दृष्टया ये नजर आता है। दरअसल ये मामला आरक्षित वर्ग को अयोग्य साबित करने, उनका मखौल करने और आरक्षण पर सवाल उठाने वाली सतही बहस को मौका देने का कुत्सित प्रयास है। जिले के सबसे बड़े पद पर विराजमान पंडित जी ने जब ये जानबूझकर हरकत की ताकि संविधान से आरक्षित वर्ग यानी कि obc, sc और st को मिले अवसर के आरक्षण पर लोगों द्वारा सवाल उठाने, उसका मजाक बनाने, आरक्षण को गाली देने का मौका मिल सके। और इसीलिए खास तौर पर पहले अनुसूचित जनजाति और फिर obc महिला टीचर से ये सवाल किया गया और फिर उसका वीडियो भी बनाया गया और वायरल भी किया गया। सवर्णों के खबरिया चैनल के लिए यह स्वर्णिम अवसर था और इन दोनों वीडियो के वायरल होने के बाद सोशल मीडिया और उस चैनल पर आने वाले कमेंट्स और चर्चाओं में मुख्य रूप से आरक्षण को गाली देने या आरक्षित वर्ग के ज्ञान, उसकी योग्यता पर सवाल उठाने वाले मैसेजेस ही ज्यादा नजर आए। और उसके बाद हमेशा की तरह एक सतही और छिछली बहस शुरू हो गई। कोई कह रहा था ये, ये है कमाल आरक्षण का, आरक्षण ने देश बर्बाद किया। जिन्होंने इस संवैधानिक अधिकार का एक अक्षर भी नहीं पढ़ा वो भी आरक्षित वर्ग और इस अधिकार पर सवाल उठाने लगे। उनका ज्ञान सिर्फ इतना है कि आरक्षित वर्ग योग्य नहीं है, कम अंकों के बावजूद वो पास हो जाते हैं। लेकिन महोदय, ये आरक्षण इसलिए नहीं कि ये वर्ग योग्य नहीं है, बल्कि ये इसलिए है क्योंकि उनको आपने कभी अपनी योग्यता साबित करने का अवसर ही नहीं दिया। अरे साहब, आपके पुरखों ने तो अपने गुंडई वाले कानून से सदियों तक इन वर्गों को स्कूलों, किताबों, गुरुकुलों से दूर ही रखा। अगर किसी ने चुपके से यह हासिल भी कर लिया तो आपने उसके कान में गर्म शीशा भर दिया, कला हासिल कर ली तो अंगूठा कटवा दिया। अरे आप तो खुद अपने वर्ग की महिलाओं को भी पढ़ने लिखने का अधिकार नहीं दे पाए। और ये एक दो साल नहीं, बल्कि आपके बाद बाप दादाओं ने हजारों वर्षों तक ये किया है। बीमारी बहुत पुरानी है, इसलिए इलाज भी थोड़ा ज़्यादा करना पड़ेगा। मरीज ज़्यादा बीमार है, ज़्यादा दुर्बल है और आपकी इसी हरकत के कारण संविधान निर्माताओं को कानून बनाना पड़ा, क्योंकि संविधान निर्माता भी ये जानते थे कि भले ही आप सभ्यता के गीत गाएं, लेकिन आपके संस्कार इतने सभ्य नहीं हैं जो आपकी मानसिकता को बदल सके। वो जानते थे कि मुल्क भले ही अंग्रेजों से आज़ाद हो जाए, आपकी मानसिकता निचले वर्गों के लिए आज़ाद बिल्कुल नहीं होगी। और आपके बारे में उनका ये शक सही भी साबित हुआ। आपने आज भी अपनी उसी ओछी मानसिकता से वही हरकत जारी रखी है। आपको आज भी उस वर्ग को मिले अधिकारों से बहुत दिक्कत है। आप आज भी उनको अवसर नहीं देना चाहते। इस वर्ग को मिले मौके से आपको आज भी चिढ़ होती है और इसीलिए संविधान निर्माताओं ने इस वर्ग को अवसर देने, मौका देने का कानून बना दिया, क्योंकि आपके संस्कारों ने आपकी मानसिकता ऐसी बनाई है कि सड़क के चौराहे पर अगर ट्रैफिक सिग्नल का कानून न हो तो आप कभी भी रुककर किसी दूसरे को जाने का रास्ता नहीं देंगे। आप पैसे देकर अपने लिए सीट आरक्षित करवाते हैं, है ना? बलशाली व्यक्ति को सीट हथियाने क्यों नहीं देते? क्योंकि आप बाहुबल का उपयोग करके सीट पर कब्जा नहीं कर सकते। आप कानूनन उस सीट को रिजर्व करते हैं। सदियों से अधिकार प्राप्त वर्ग अपने अधिकारों का बंटवारा नहीं चाहता। ये मानसिकता है आपकी, और भेदभाव की यही मानसिकता धार्मिक या आर्थिक कारणों से बिल्कुल नहीं है। आप इसलिए नफरत नहीं करते कि कोई गरीब है। ये भेदभाव सिर्फ और सिर्फ जातीय है। धर्म बदला जा सकता है, लेकिन जाति ही ऐसी है जो इंसान के जन्म के साथ चिपक जाती है और उसको छोड़ने या बदलने की कोई व्यवस्था भी नहीं है। लेकिन आपको दिक्कत जाति व्यवस्था से नहीं है, आपको दिक्कत जातीय आधार पर नीचे वाले वर्गों को मिल रहे अवसर के आरक्षण से है, क्योंकि आप इन वर्गों को ये देना ही नहीं चाहते, क्योंकि वर्ण आधारित जाति व्यवस्था वाले आपके कानून में यह अधिकार सिर्फ उच्च समझी जाने वाली जातियों तक ही सीमित है और कानून से ये उन जातियों को मिल जाए जिनको आप देना नहीं चाहते। आप नहीं चाहते कि निचली जाति के लोग आपसे योग्यता में आगे निकल जाए, इसलिए आप हमेशा अपनी सतही चर्चाओं से ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि आरक्षित वर्ग अयोग्य होता है, जबकि आप भी अपनी योग्यता साबित करने में सफल नहीं हुए। तो ये बात भी आप सभी जान चुके हैं कि आप कितने योग्य हैं।
आप कह रहे हैं ना कि आप उनकी योग्यता, उनके ज्ञान को टटोलने गए थे ताकि शिक्षक की गुणवत्ता सुधारने के लिए उन्हें अतिरिक्त प्रशिक्षण पर भेजा जाए। आपका उद्देश्य अगर इतना पाक साफ है तो भाई साहब एक सलाह है, कुछ दिनों की ट्रेनिंग आप अपने लिए भी प्लान कर ही लीजिए, क्योंकि अंग्रेजी में आप भी कमज़ोर ही लग रहे हैं। और हाँ, एक लेक्चर सामाजिक व्यवहार शास्त्र का ज़रूर अटेंड कीजिएगा ताकि आप भी समझ पाएं कि किसी शिक्षिका को उनकी कक्षा के बच्चों के सामने जलील करने, उसका वीडियो बनवाकर समाज में वायरल करने से किसी का भी अपमान हो सकता है। और हो सकता है कि आपका यह दृष्टिकोण ना रहा हो, तो भी अगर ऐसा हो गया है तो सामाजिक तौर पर अपने इस कृत्य पर शर्मिंदा होते हुए क्षमा मांग लेने की हिम्मत आप कर सके। माफ़ी मांग लेने से कोई छोटा नहीं हो जाता। हो सकता है आपका जाति ईगो ऐसा न करने दे, फिर भी ऐसा करके आप एक उदाहरण तो प्रस्तुत कर ही सकते हैं ना। दर्शकों, ये घटना गंभीर है, इसलिए सिर्फ जयंतियों पर जागने वाली सामाजिक संस्थाओं से भी अपील है कि इस प्रकार की हरकतों पर लगातार नजर बनाए रखने की जरूरत है। संवैधानिक आरक्षण से अपनी योग्यता साबित करने का अवसर मिलने से बने अफसरों और संगठनों के पदाधिकारियों से भी कहना चाहता हूं कि आप भी अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता वाली नीति से बाहर आकर इन घटनाओं पर स्वतः संज्ञान लें। राजनीतिक नेताओं, प्रशासनिक अफसरों की नज़दीकियों से मिली सुविधाओं को सिर्फ स्वयं तक सीमित न रखते हुए सामाजिक दायित्वों को पूरा करने में भी इसका इस्तेमाल करें। जरा पता तो कीजिए कि जिले में किस तरह तमाम उच्च पदों पर एक ही वर्ग के अधिकारियों ने कब्जा जमा रखा है और अपने ही वर्ग के बच्चों, युवाओं को आउटसोर्सिंग के अस्थायी और स्थायी पदों पर एडजस्ट करते जा रहे हैं और आप हैं कि सिर्फ जयंतियों, समारोहों तक सीमित रह गए हैं। ये बात सिर्फ SC st नहीं बल्कि obc संगठनों को भी वक्त रहते समझनी होगी, क्योंकि कहीं उनके सामाजिक संगठन और कर्मचारी संगठन राजनीतिक स्वार्थ की चालाक मानसिकता वाले हाथों में हस्तांतरित तो नहीं हो गए। आदिवासी विकास विभाग और अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण थानों को भी चेक कर लीजिए कि कहीं वहां पदस्थ अधिकारी किस मानसिकता वाले और किस पृष्ठभूमि से हैं। इन विभागों को जिस उद्देश्य से स्थापित किया गया, क्या वो पूरा हो रहा है? कहीं ऐसा तो नहीं कि इन सब से उन्हीं वर्गों का शोषण हो रहा है जिस शोषण को खत्म करने के लिए इन्हें स्थापित किया गया था, क्योंकि जो सदियों से जन्मजात आरक्षित हैं, उच्च पदों पर बैठकर अपने समाज के लिए वो हमेशा से निरंतर कार्यरत हैं, वो अपना काम बखूबी जारी रखे हैं, लेकिन नौकरी पाते ही आप अपना काम भूल गए। हमारा उद्देश्य सिर्फ जागरूकता का है। किसी की भावनाएं अगर आहत हुई हो तो कोई बात नहीं, वो एक रोटी ज़्यादा खाएं ताकि वो भी भावनाओं के आधार पर नहीं बल्कि तर्क के आधार पर विचार कर सके। धन्यवाद।